Hey guys, welcome to Resource Point, myself Rishika और आज हमने यहां पर डिसक्स करने वाले हैं MCQs, Weez and Ize के Current Affairs magazine से यह September मन्त की Current Affairs से आपको मिलेगी और यहां मैं डिसक्स करूँगी Social Issues के जितने भी आपके sections होंगे उससे मैं यहां पर आपको questions दूँगे So, यह जो MCQs होते हैं, यह आपके revision point of view से भी आप इसको ले सकते हों जो भी मैं lesson पढ़ाई हूँ, आप एक बार lesson देख लो, उसके बाद MCQs solve करो तो इससे क्या होगा कि अगर आप कुछ भूल गए हो या फिर कुछ ना समझ पाए हो तो वो यहां आपको cover हो जाएगा, क्योंकि मैं हर एक topic से यहां पर आपको questions देती हूँ, जो भी important मुझे लगता है Okay, exam point of view से, so आप इसे अपने test के लिए भी देख सकते हो और इस questions को आप test की तरह आप practice करो और खुद को judge करो Okay, so पढ़ना और revision करना बहुत इतन ही important है जितना आपने को test करना भी Okay, so last में आप अपने comment box में मुझे यह answer लेकर बता सकते हो कि आपके कितने marks आए तो इसे मुझे भी समझ में आएगा और आप भी अपने आपको अच्छे से judge कर पाऊगे तो start करते हम लोग first question से उससे पहले मैं बता दू कि मैं unacademy as an educator वहाँ geography पढ़ाती हूँ with the help of map और जो भी topic आपको आपको हिंदी और English दोनो language में आपको MCQs देखने को मिलेंगे तो आप मुझे unacademy की learning app को download करके मुझे रशी का नाम की profile से वहाँ follow कर सकते हूँ या तो मैं इसके link description box में provide कर दूँगे आप मुझे वहाँ से follow कर लेना okay so start करती हूँ first question से यह एक आपको case दिया गया है India Young Lawyer Association versus state of care law okay तो यह case आपका किस से related है तो आप यह ध्यान रखिएगा कि जो भी case होती है न जब Supreme Court की verdict आती है तो उसमें आपको हर एक case दिखाए देगा तो exam में इस तरीके से आपसे question पुछ लिया जाता है कि यह case आपका किस verdict से related है okay so Indian Young Lawyers Association versus state of care law क्या यह आपका section 377 है section 498 है या सबरी माला temple है या आधार act है तो इसकी correct option हो गई आपकी C, Sabarie माला temple वैसे भी आप याद रख सकते हो क्योंकि यह जो temple है यह आपका केरिला में है और यहाँ जो case है वो state of care law है ठीक है तो इससे आप पकड़ सकते हो कि यहाँ आपकी option C correct हो जाएगी okay next question देखते है कौन सी ऐसी article है fundamental right का जो आपका violate नहीं कर रही है जिसमें कि आपको सबरी माला में women की जो entry को ban कर दिया गया था तो उससे related कौन सी ऐसी fundamental right है जो violate नहीं हो रही है okay तो question को ध्यान से पढ़िएगा मैं यहाँ पर not पूछ रही हूँ तो क्या यह article 17 है 16 है 14 है या 15 है तो यहाँ आपकी correct option हो जाएगी B article 16 जो है यह violate नहीं हो रही है अगर हम लोग देखे कि सबरी माला टेंपल में से है और article 15 है जो discriminations है तो article 15 कहता है कि आप किसी भी इंसान को उसके birth, sex, date of birth, date of place से आप कभी भी उसको discriminate नहीं कर सकते हो और आपका article 16 कहता है कि आप employment में या फिर आप office में कहीं भी लोगों को उसके sex, caste, religion या आपका जो भी creed है उसके basis पे आप discrimination नहीं कर सकते हो तो ये सब्रीमाला टेंपल में इंटर करने के लिए आपका employment से क्या लेना देना तो इसलिए article 6 आपका यहाँ पे नहीं होगा और बागी article 17 है जो की छुआचूट वाली जो होती है आपकी problem, untouchability वाली उसको abolish करता है और article 14 जो है वो कहता है कि law के सामने सबकोई equal है तो ये तीन आपकी article है जो surprise हो रही है और ये आपकी article 16 है जो surprise नहीं हो रही है तो ये इसके साथ साथ आपका एक और article भी वालेट होता है वो है article 25 जहाँ पे आपका देता है कि ये provide करता है कि हर एक person enjoy कर सकता है हर एक तरह की religion practice किसी भी आपको article fundamental rights में ये provide है कि आप कोई भी religion को adopt कर सकते हो और उसको practice कर सकते हो ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि अगर आप हिंदू हो तो हिंदू ही religion को practice करोगे तो ये article आपका 25 भी वालेट हो रहा है अब question 3 में चलते कौन से section है आपकी IPC की Indian Penal Code की जो कि आपका related है डौरी harassment से तो क्या ये आपका 498 section है 498 A है या 498 B है या 498 C है तो इसके correct option हो जाएगी आपकी B यानि 498 A तो ये जो आपका section है इसमें क्या होता है कि अगर किसी के husband या husband के relative अगर women को वो cruelty जैसा behave कर रहे है तो इसमें जो है डौरी harassment का charges लगता है section 498 A के अंदर next question recently Supreme Court ने struck down किया है section 497 तो ये 497 आपका किस चीज से related है क्या ये homosexuality है, adultery है, ban on women's injury या triple तालाग तो ये जो आपका 497 जो है ये आपका हो गया adultery से तो option B यहाँ पे correct हो गया next question नवतेज सिंग जोहन versus Union of India case ये किस से connected है ये दूसरा case है, पहला case मैं Supreme Miller Temple पे दी थी और ये दूसरा case है, तो ये दूसरा case आपका किस से related है क्या ये adultery है, homosexuality है, डौरी के harassment है या triple तालाग है तो इसकी जो correct option हो जाएगी वो है आपका homosexuality तो ये आप फिर से देखते लो, नवतेज सिंग जोहन versus Union of India ये आपका हो जाएगा homosexuality तो यहाँ पे आपका B option correct हो जाएगा next है कि इंजिया का क्या position है world में अगर हम लोग देखे national database on sexual offender के रूप में तो यहाँ पे आपका seven eight nine fourth तो इंजिया का क्या position है तो ये है answer C, ninth position है इंजिया का अगर हम लोग national database on sexual offender के रूप में देखे तो ninth rank होगे आपका world में और ये और भी आपका rolled out तो यह rolled out किया जाता है आपका Ministry of Human Affairs and Ministry of Women and Child Development के द्वारा जो यह आपका National Database on Sexual Offender है तो यह आपका इन दोनों मिनिस्टर के साथ rolled out किया जाता है इसको detail में पढ़ने के लिए आपको lesson देखना होगा उसमें आप मैंने इसको detail में discuss कियी हूँ कौन सी इसमें सी following जो है वो आपका features नहीं है NDSO का इसमें जो National Database on Sexual Offender का कौन सी ऐसी आपकी features नहीं है तो पहली statement कहती है कि इसमें आपका details होगा around 4.5 lakh people का जो कि आपके convicted होंगे sexual offenses के दूसरा है कि यह maintain किया जाता है National Crime Reports Bureau और उसके साथ criminal department branch से और तीसरा है कि यह accessible है only law enforcement agency को और चौता है कि यह आपका compromise नहीं कर सकता है किसी भी individual के privacy से तो इसमें जो आपका correct answer है वो है B क्योंकि यहाँ पर पूछा जा रहा है कि जो features नहीं है NDSO को सिफ maintain किया जाएगा आपका National Crime Record Bureaus के द्वारा इसमें आपका कोई भी criminal department branch include नहीं है तो यह आपका इसका answer हो जाएगा NCRB इसमें की B Next question कौन सी ऐसी online portal जो है वो launch की गई है government of India के द्वारा जिसमें कि अगर कोई भी complain होगा जो कि आपका objectival online content के द्वारा कोई भी अगर complain होगा तो वो government of India के द्वारा एक online portal launch किया गया है वहाँ पे जो है कोई भी citizens वहाँ complain launch करा सकता है तो ऐसा कौन सा आपका online portal है क्या यह cybercrime.gov.in यह cybercrime.gov.com यह cybercrime.com यह cybercrime.gov.nic.in इसमें आपकी correct option होगी cybercrime.gov.in यह आपका एक online portal है जिसमें क्या होता है कि आपका कोई भी online content जैसे child pornography दिखा जाता है या फिर sexually से कोई भी related आपकी video हो ओके तो यह objectible online content से related आपको कोई भी complain अगर launch करानी है तो आप इस website में launch करा सकते हो. ओके यह आपकी online portal है. यह government of India के द्वारा launch किया गया है. नेक्स question देखते हैं कहां से आपका प्रधान मंत्री जन आरोग योजना जो है launched हुआ है. यह most important question है. आप इसको इतम स्टाक्मा कर लो और जितनी भी related question इसे बनती है ना मैं सब की practice कराऊंगी पर कुछ-कुछ question आप यहां देख लो आगे आने वाले lectures में भी उसको upload करूँगी तो यह कहां से आपका जन आरोग योजना launch हुआ है. तो यह आपका जारकन से launch हुआ है. लेकिन जारकन के किस city से यह मैं यहां पूछ रही हूँ धनबाद, हजारी बाग, रांची, जमशितपूर तो इसकी correct option हो जाएगी आपकी C रांची. ओके रांची से यह launch किया गया है और यह world का largest state funded health insurance scheme होगा जिसको हम दो कहेंगे प्रधान मंत्री जन आरोगे योजना ओके. नेक्स्ट कोर्शन है, consider the following पहली statement है, beneficiary जो है identify किया जाएंगे as per the latest socio-economic caste sensor SECC data for both rural and urban area as well as active families second statement है कि जो hospitalization होगा वो cover करेगा आपका inpatient care to post hospitalization care तीसरा statement है कि जो national health agency है NHA वो provide करेगा overall vision तो इसमें से आपका कौन सा correct है आयश्मान भारत के regarding ओके तो यह आयश्मान भारत अगेन एक बहुत important topic है ओके यह भी सब एक ही में है मैं इसको detail में आपको lesson में बताई हूँ अगर आपको कोई confusion है तो आप देख लो तो इसमें से कौन सी statement आपकी correct है तो इसमें आपका C यानि तीनों statement आपका correct है तो इसमें क्या है कि यह योजना जो है आपका coverage provide करेगा जिसमें आपका 5 lakh per family को दिया जाएगा तो यहाँ पर आपका primary healthcare नहीं होगा यहाँ पर secondary और tertiary healthcare होगा और हर साल आपको 5 lakh रुपीज जो है per family per year दिया जाएगा और इसमें जो beneficiaries होंगे उनको socio-economic जो cast census हुआ था SECC उनके द्वारा beneficiaries को दियाज provide किया जाएगा next question कौन से इसमें सी following जो है वो आपकी incorrect है अगर हम लोग बात करें OECD के बारे में यानि organization for economic corporation and development the first statement है कि यह आपका inter-government economic organization है जो की aim करता है promote करने के लिए policies जो की आपका improve करेगा economic and social well-being of people around the world second statement है कि इंडिया इसका member है OECD का third statement है कि इसमें आपके total 36 members country है और fourth है कि यह आपका found किया गया था 1960 में तो कौन सी इसमें से आपकी incorrect है तो incorrect जो है वो आपकी है option B क्योंकि इंडिया OECD का member नहीं है okay so guys if you like this video then please like, share and don't forget to subscribe my channel and if you have any kinds of talk you can ask me on comment section thank you